तो आ, बातें समझ में आ रही है ना किस तरह से हम लोग बढ़ेंगे? तो सबसे पहले यातायात के साधनों पे आप हम लोगों ने बात किया, कौन कौन से गैसेज निकलते हैं? कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर नाइट्रोजन युक्त बहुत सारे गैसेस का क्या है, उत्सर्जन होता है। दूसरा जब हम लोग बात करेंगे तो किस पे बात करेंगे? मीथेन के ऊपर बात करेंगे, ठीक है। मीथेन का जो आप लोगों को कंटेंट दिखता है वो हम लोग सबसे ज़्यादा जो प्रोड्यूस करते हैं वो मीथेन ही है, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता दूं, एक सीक्वेंस बता दूं, जब आप लोग प्रदूषण की बात करते हैं तो कुछ खास चीज़ों को आप टारगेट करें। खास चीज़ों को टारगेट करें मतलब कैसे टारगेट करेंगे? कार्बन मोनोऑक्साइड को टारगेट करिएगा, जहाँ जहाँ से इमिशन होता है उसका, उसको ज़रूर पकड़ना है अपने हिस्से में, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड को टारगेट करिएगा, कार्बन मोनो मतलब सी ओ, हाँ, कार्बन मोनोऑक्साइड की बात की जाए तो सी ओ, मोनो का मतलब समझते हैं ना आप लोग, क्या होता है? सिंगल वन, हाँ। और जब हम लोग दो ऑक्सीजन करते हैं तो वो क्या हो जाता है? कार्बन डाई ऑक्साइड, ठीक है। इस तरह से इसके बाद आप लोग टारगेट कर सकते हैं मीथेन, ना, जो अभी हम लोग चर्चा कर रहे थे। और अगर केमिकल फॉर्मूला याद रह जाए तो लिखने में कोई बुराई नहीं है, हाँ। इसका नाम क्या है? मीथेन, ठीक है। अच्छा, इन तीनों पे थोड़ा सा मैं बता दूं कैसे कैसे इमिशन होता है, फिर आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग कार्बन डाई मोनोऑक्साइड की बात करें तो जितने भी जीवाश्म ईंधन हैं उनके पार्शियल कंबशन से, पार्शियल कंबशन मतलब,
जैविक पदार्थों को सड़ने से बताए थे।
अरे हम बोले पार्शियल कंबशन, अब जैविक पदार्थों के सड़, पार्शियल मतलब आंशिक और कंबशन मतलब दहन, दहन समझते हैं जलना, ठीक है। तो जब फॉसिल फ्यूल्स जीवाश्म ईंधन जो होते हैं उनका आंशिक दहन होता है। आंशिक दहन मतलब पूरी तरह से वो नहीं जलते हैं, कुछ मात्रा जलता है, कुछ मात्रा रेसिडुअल रह जाता है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड का जनरेशन होता है, ठीक है। जो स्वचालित वाहन होते हैं और औद्योगिक प्रतिष्ठान जितने हैं, ठीक है, वहाँ पर इसका प्रोडक्शन होता है। सिगरेट का जो धुआं होता है, आप लोगों के बगल में कई बार लोगों ने किया होगा, ठीक है, तो उनको बोलिए कि भाई साहब कार्बन मोनोऑक्साइड है, मर सकता हूँ मैं, ठीक है, ठीक है। तो अगर कार्बन मोनोऑक्साइड की चर्चा करें तो इसमें आप लोगों के लायक क्या है? सिगरेट का धुआं है, और क्या लिख सकते हैं? हाँ वो सब याद हो गया ना, लिख लिया आप लोगों ने। चलिए उसके बाद जब कार्बन डाइऑक्साइड की बात करेंगे,
स्वचालित वाहन मतलब ऑटोमोबाइल बोल रहे हैं।
हाँ स्वचालित का मतलब
ऑटोमेटिक।
ऑटोमेटिक मतलब क्या, जो गाड़ियां आप लोग देखते हैं ना, ठीक वैसे ही। दूसरा जो है आ, और इसका जो मुख्य क्षेत्र है कार्बन मोनोऑक्साइड के प्रोडक्शन का, मैं कोशिश करूँ तो एक पाई चार्ट बना सकता हूँ। अगर आप पाई चार्ट वहाँ प्रेजेंट कर दें तो तो फिर आपका ऐसे औसम हो जाएगा, लेकिन याद करना होगा। बना दे क्या पाई चार्ट? तो ठीक है, लंबा हो जाएगा, फिर हम लोग को समय लगेगा। ठीक है, मैं बनाते हुए चलता हूँ। देखिए, अगर कार्बन मोनोऑक्साइड के पाई चार्ट की बात की जाए, पाई चार्ट का मतलब सौ प्रतिशत पूरा दिखाना है, ठीक है। इसमें से करीब करीब पिछहत्तर से अधिक, पिछहत्तर दशमलव सात प्रतिशत हिस्सा जो है ये परिवहन के से मिलता है। इसको मिलता है मतलब क्या, ये परिवहन के कारण पिछहत्तर परसेंट कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस होता है। और दूसरा जो सबसे अधिक है वो घरेलू लकड़ी से जो जलाते हैं ना हम लोग, घर में चूल्हा जलाते समय लकड़ी का यूज़ करते हैं, तो करीब करीब दस परसेंट हिस्सा इसका जो है, मुख्य मुख्य वो बता रहा हूँ, ठीक है, बाकी छोड़ दे रहे हैं। आप लोग चाहें तो इस तरह का भी बना सकते हैं, क्योंकि पूरा याद करना संभव नहीं है। जो मुख्य मेन एलिमेंट है उसको दिखा दीजिएगा, ठीक है। दस परसेंट लकड़ी कार्बन मोनोऑक्साइड का ये, और भी दो तीन है, छोड़ दीजिए। इसके बाद अगर हम बात करें कार्बन डाइऑक्साइड की, तो इसमें भी जो सबसे ज़्यादा है वो परिवहन और घरेलू जो जलाते हैं हम लोग आग और जो भी है, उन दोनों से लगभग लगभग एक जैसा है।
घरेलू जलावन।
अगर कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो पहले क्षेत्र बता दूं, वही जैसे इसमें जो था कार्बन मोनोऑक्साइड में पार्शियल कंबशन था, मतलब आंशिक दहन होता था। कार्बन डाइऑक्साइड कब प्रोड्यूस होगा? जब पूर्ण दहन होगा, मतलब अच्छे तरह से जलेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा और अधूरा जलेगा। अब ये जलना उतना आसान नहीं है जितना आप समझ रहे हैं, लिखते वक्त आप लिख के निकल जाइए, आंशिक दहन और संपूर्ण दहन, ठीक है। उस केमिकल प्रोसेस को फिर समझाना पड़ेगा, वो संभव नहीं है।
आंशिक दहन तो तब भी होता है जब वो गाड़ी ऐसे ऑन करके छोड़ देते हैं सिग्नल्स पे तो उस टाइम पे भी पार्शियल कंबशन होता है।
हम्म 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 बिल्कुल सही बोल रही है, ठीक है। तो अगर आपको जब इसके मेजर्स पे काम करना है तो आप ये कह सकते हैं कि जब सिग्नल्स पे रुके तो गाड़ी का इंजन बंद करिए। क्यों? उससे कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है, पार्शियल कंबशन हो रहा है। इससे दो चीज़ें होंगी, एक तो फॉसिल फ्यूल बचेगा और दूसरा क्या है, हम लोग एयर पोल्यूशन से भी बचेंगे, ठीक है। इस तरह से आप ऐसे का जितना टॉपिक है वो एक दूसरे के साथ इंटीग्रेटेड है। अगर ये सीखेंगे तो उसमें काम आएगा, वो सीखेंगे तो इसमें काम आएगा।
और वो अल्टीमेटली सस्टेनेबल डेवलपमेंट।
हाँ, जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे ऐसे लिखेंगे तो उसमें सब काम आएगा। चलिए, तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो दो चीज़ों को इंपॉर्टेंट याद करें कार्बन डाइऑक्साइड में। एक तो है ऊर्जा, ऊर्जा उत्पन्न करने, ऊर्जा का मतलब क्या, फैक्ट्री में जो हम लोग हीट प्रोड्यूस करना चाहते हैं, घर में जो जल रहा है, या फिर न्यूक्लियर जो क्या होता है, क्या बोलते हैं उसको, प्लांट्स, न्यूक्लियर प्लांट्स जो हैं भारत में, उनमें जो प्रोडक्शन हो रहा है वहाँ से भी कार्बन डाइऑक्साइड का रिलीज होता है। अब आप सोचेंगे वहाँ तो न्यूक्लियर एनर्जी यूज़ कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड कैसे प्रोड्यूस होता है? उसकी भी एक क्या है, प्रक्रिया है। तो इन दोनों चीज़ों पे काम करें। मूल रूप से अगर CO2 पे बात करेंगे तो दो चीज़ों को इंपॉर्टेंट बनाइएगा, एक है ऊर्जा ऊर्जा में करीब करीब कितना है? सैंतीस प्रतिशत हिस्सा ऊर्जा में है और परिवहन इसमें भी महत्वपूर्ण है, परिवहन में इकतीस प्रतिशत हिस्सा है, ठीक है। तो याद रहेगा ये कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड तो एकदम आप लोग अच्छे से लिख पाएंगे। इसके बाद है मीथेन। मीथेन में जो योगदान है, ठीक है, वो दो तीन तरीके से इसमें आप देख सकते हैं। मीथेन गैस का जो आप लोगों ने कई बार सुना होगा, दलदली जो मिट्टी होती है वहाँ से भी मीथेन गैस बाहर निकलता है। तो दलदली मिट्टी कहाँ कहाँ है भारत में आप लोगों को पता है? आर्द्र भूमि जिसको हम कहते हैं, बंगाल में कहाँ है? सुंदरबन का जो इलाका है पूरा दलदल है, तो यहाँ से मीथेन गैस जरूर निकलता होगा। धान का खेत आप लोगों ने देखा है कैसा होता है? धान के खेतों से इसका निकलता है, ठीक है। तो इस तरह से दो तीन बातों को आप मीथेन के साथ याद रखें। घर में जो हम लोग जलाते हैं एलपीजी, उसके उत्सर्जन से भी क्या है वो निकलता है, ठीक है। तो मूल रूप से दो तीन चीज़ों पे इसको फोकस कर दें, ठीक है। आर्द्र भूमि से निकलता है करीब करीब 22 प्रतिशत हिस्सा, सबसे बड़ा योगदान आर्द्र भूमि का ही है मीथेन के प्रोडक्शन में।
अमृत पशु।
अब आप लोग सोचेंगे कि
हाँ अमृत पशु।
हाँ, ये जो आर्द्र भूमि है इससे करीब करीब 22 प्रतिशत हिस्सा निकलता है मीथेन का, ठीक है। और अगर हम बात करें प्राकृतिक गैस या तेल या कोल खनन, इन सब चीज़ों को जोड़े, ठीक है, तो इससे मूल मूल रूप से देखा जाए सत्रह प्रतिशत हिस्सा। तो इस तरह से आप अगर तीन चीज़ों को लिखना चाहते हैं, तीन गैसों को ध्यान में रख ले, ठीक है। एक है आर्द्र भूमि और दूसरा कोल खनन। धान का खेत भी लिख सकते हैं, ग्यारह प्रतिशत हिस्सा धान के खेत से भी इस योगदान है। थक गए ना अंकल आप? हाँ, सो जाइए जाके।
ये भी रिकॉर्ड
क्या रिकॉर्डिंग है? रिकॉर्डिंग ठीक है, होने दो। <laughs> इसके बाद इसके बाद सीएफसी पे बात करेंगे हम लोग, ठीक है, क्योंकि सबके सब आपके वायु प्रदूषण के स्रोत हैं, है ना। तो सीएफसी पे बात करेंगे तो सीएफसी में क्या मिलेगा? सीएफसी कहाँ से रिलीज होता है?
AC fridge.
AC fridge, मिटा देना ये सब। चलिए, सीएफसी का फुल फॉर्म क्या है? क्लोरो फ्लोरो कार्बन, ठीक है, और इसको इस तरह से लिखते हैं। और केमिकल फॉर्मूला क्या है इसका? भूल गए ना आप लोग,
C F C तो होता है। नहीं सी क्लोरो फ्लोरोकार्बन का सी एफ सी कैसे होता है?
वो तो नाम है उसका।
मतलब क्लोरिन के लिए chlorine stands for C L
हम्म, चलिए देख लेंगे। क्लोरोफ्लोरोकार्बन का जो मुख्य प्रतिशत आप देखते हैं, दो चीज़ों से ये इंपॉर्टेंट इसका है। एक है रेफ्रिजरेटर से काफ़ी ज़्यादा निकलता है, दूसरा है एरोसोल। एरोसोल समझते हैं आप लोग क्या है?
हम्म एरोसोल से, एरोसोल, एरोसोल में ए I R होना चाहिए, ए ही है ना, हाँ ठीक है, एरोसोल होगा।
नहीं ए ई आर
और इसके साथ एक है आपका ये क्या बोलते हैं इसको, रेफ्रिजरेटर, ठीक है। और एक है फोम कहते हैं ना, फोम, फोम का यूज़ होता है कई बार।
अच्छा थर्मोकोल भी थ्रेट है परफ्यूम
हम्म हाँ हाँ हाँ, वो इस, इसमें उसके प्रोडक्शन में ये गैस रिलीज होता है। एरोसोल, रेफ्रिजरेटर और फोम। तो रेफ्रिजरेटर क्या है, आप लोगों ने देखा है पीछे की तरफ एक काला रंग का क्या होता है, डब्बा होता है गोल सा, क्या होता है, किस लिए होता है वो? वो कंप्रेशर होता है। जब जैसे ही हम दरवाज़ा खोलते हैं तो वातावरण का तापमान क्या है, ज़्यादा है, रेफ्रिजरेटर के अंदर तापमान कम है। उस कम तापमान को अचीव करने के लिए कैसे अचीव किया जाता है वो प्रोसेस में हम नहीं जाएँगे। उस अचीव करने के लिए कंप्रेसर यूज़ होता है और जैसे जितना बार आप दरवाज़ा खोलेंगे उतना बार हीट का एक्सचेंज होगा, उतना बार उसे ठंडा करना पड़ेगा, और जितना बार ठंडा करना पड़ेगा कंप्रेसर चलेगा, उतनी बार सीएफसी का एमिशन होगा। तो जब इसके निष्कर्ष पे आप लिखें तो लिखिए कि दिन भर आपको रेफ्रिजरेटर यूज़ करना है करिए, लेकिन क्या कैसे, जैसे एक बार खाना बनाना है सारे सामान एक बार निकाल कर रख दीजिए, बंद कर दीजिए दरवाज़ा, फिर दोपहर में खोलिए जब आपको। लेकिन अभी क्या है, स्टाइल में लोग ऐसे जैसे किचन में जाएँगे तो थोड़ा सा रेफ्रिजरेटर खुल ही जाता है, है ना, तो इन सारी चीज़ों से बचना है। तो इस तरह से सीएफसी का रोल है एयर पोल्यूशन में। और अगर हम बढ़ेंगे आगे, दो इंपॉर्टेंट और गैसें हैं, एक सल्फर का ऑक्साइड है और एक नाइट्रोजन का ऑक्साइड है, जिसका एयर पोल्यूशन में योगदान है, ठीक है। इसको करके हम लोग छोड़ देंगे, कॉजेस काफ़ी हो गया ना, फिर मेजर्स में भी तो लिखना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैंने बता दिया। एक सल्फर डाइऑक्साइड आप लोग लिख सकते हैं।
अच्छा ये जो कॉजेस बता रहे हैं तो इसका इफेक्ट कहाँ पे इफेक्ट इसके बाद वाला टॉपिक इसके बाद वाला टॉपिक।
हम्म अभी बोले नहीं, इफेक्ट बाद में बताएँगे। हाँ हाँ, सेम सीक्वेंस में इफेक्ट डिस्कस करेंगे हम लोग, ठीक है। तो सल्फर डाइऑक्साइड कहाँ कहाँ से निकलता है? सबसे ज़्यादा सल्फर कहाँ से निकलता है? घर से निकलेगा सल्फर। सल्फर कहाँ से निकलेगा? थोड़ा सा दिमाग लगाइए। फैक्ट, हाँ, फैक्ट्री से निकलेगा। सल्फर जो है कहाँ से निकलेगा? फैक्ट्री से निकलेगा, क्योंकि सल्फर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स को हम कहाँ बनाते हैं? फैक्ट्री में बनाते हैं, घर में नहीं बनाते हैं। तो सल्फर डाइऑक्साइड का जो मेन सोर्स है वो क्या है? इंडस्ट्री है, ठीक है। और कहीं से आप गलती से कार्बन डाइऑक्साइड का मेन सोर्स इंडस्ट्री ना लिख दे, ठीक है, नहीं अब भी मत लिखिएगा, हाँ अब मत लिखिएगा, ठीक है। तो सल्फर डाइऑक्साइड का इसीलिए तो नंबर नहीं मिलता था। सल्फर डाइऑक्साइड का जो मेन सोर्स है वो क्या है? इंडस्ट्री है। 67%, कितना परसेंट?
सड़सठ परसेंट इंडस्ट्री से प्रोड्यूस होता है। इसके बाद कुछ ऐसे फ्यूल हैं जिनको जलाने से, जैसे उन्होंने अभी क्या नाम लिया? हाँ। कुछ फ्यूल से भी ये प्रोड्यूस होता है, करीब करीब अगरबत्ती से भी होता है ये, करीब करीब 25 परसेंट मतलब एक चौथा हिस्सा फ्यूल से होता है। हाँ तो इसीलिए कई बार ऐसा और भी बहुत सारा है। आप लोगों ने फाइटर जेट्स का नाम सुना है, क्या बोलते हैं उसको?
बोलते हैं ना उसको।
जेट विमान। जेट विमान में जिन ईंधन का यूज़ किया जाता है, सुपर क्या उसको बोलते हैं? सुपर फ्यूल बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं अंकल?
एटीएफ होता है।
एटीएफ। उसमें सल्फर का परसेंटेज काफ़ी हाई होता है, इसलिए होता है क्योंकि ये जब इमिशन होता है ना, ये काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में हीट प्रोड्यूस कर सकता है कार्बन के रेस्पेक्ट में। क्यों? अब वो भी आप समझ लीजिए, सल्फर का एटॉमिक नंबर कितना है, कार्बन का कितना है, वहाँ से आप समझ पाइएगा कि ये क्यों ज़्यादा हीट इमिशन कर सकता है। ज़्यादा एटॉमिक वेट कैरी कर रहा है, ज़्यादा मास है, ज़्यादा एनर्जी में कन्वर्ट होगा वो, आइंस्टाइन इक्वेशन लेके चले जाएँगे। तो उतना नहीं समझना है। फ्यूल जो है, जेट में जिस तरह का फ्यूल का यूज़ हम करते हैं उससे भी सल्फर का इमिशन बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए अभी प्रयास ये किया जा रहा है कि इसको किसी तरह की तरीके से मॉडिफाई करके या फिर कोई दूसरा कॉम्बिनेशन ट्राई करके इस इमिशन को कम से कम किया जा सके। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करते हैं नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन जो है ये भी मूल रूप से अगर आप देखें तो इसके भी दो तीन कारण हैं। एक है ऑटोमोबाइल जो हम लोग देखते हैं, दूसरा उद्योग और तीसरा वैकल्पिक ईंधन के रूप में घर में जो जलाया जाता है। ठीक है, तो ये कितना हो गया, छः हो गया ना, छः काफ़ी है कि और भी बताना होगा? काफ़ी है ना। पहला आप लोग इसको ऑटोमोबाइल लिख के रखें और उसके बाद दूसरा क्या, इंडस्ट्री, और फिर फ्यूल। इस तरह से आप चाहें तो कितना लिखा हम लोगों ने, छः। ठीक है, अब इसके कॉजेस पे आते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं जिस पे आप बात कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट लास्ट ले लीजिए क्योंकि इसके बिना ये अधूरा रहेगा। उसका नाम है सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर। इसके बारे में अभी काफ़ी news में चल रहा है डिस्कशन, इस कारण से इसको लिखना थोड़ा ज़रूरी हो जाता है।
लिंक बना रहा है वाला।
इसको एसपीएम बोलेंगे हम लोग, ठीक है। क्या है? सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर, ठीक है, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर। ये क्या होता है? ये बहुत ही छोटे कण होते हैं। मतलब आप लोग राख देखते हैं, राख उड़ता है ना, बहुत छोटा होता है, उससे भी कहीं ज़्यादा छोटा, ten to the power minus six के ऑर्डर में, मतलब माइक्रोमीटर के ऑर्डर में इसका इसका डायमीटर होता है, व्यास होता है। कितना होता है? पॉइंट जीरो वन से लेकर शायद टेन तक होता है। हाँ
हंड्रेड तक बोले थे
एम एम नहीं बोले थे, माइक्रो है वो, ठीक है। पॉइंट जीरो वन ये म्यू है, वो एम नहीं है, ये वाला जो वर्ड है, लेटर है, ये म्यू है, म्यू।
वो म्यू है।
इस यू लिखते हैं ना, यू में एक तो टान दीजिएगा, ये म्यू, ये माइक्रो के लिए आता है, ten to the power minus six का ऑर्डर होता है। ये पॉइंट कितना बताए थे, हंड्रेड तक बोले थे, सब जगह अलग अलग डेटा दिखता है, ठीक है, हंड्रेड ही लिखिए, ठीक है। इतना छोटा हो सकता है ये। और ये जो है जब आप ब्रीद करते हैं तो जो बड़े पार्टिकल है वो तो नाक में बाल है या ये है वो है, उसमें छन जाता है, लेकिन ये सीधा फेफड़ा में जाता है और क्या होता है वहाँ पे कंजेशन क्रिएट करेगा, ठीक है।
क्या लिखा है सर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन के बाद?
अभी क्या हम कौन सा कहानी सुना रहे थे,
नहीं ध्यान।
म्यू और एम, माइक्रोमीटर, ठीक है, बात समझ में आ गया। म्यू है वो, म्यू, you लिख के खींच दीजिए, उसका मतलब होता है दस के ऊपर माइनस छः, माइक्रो बोलते हैं। अगर पूरा लिखना है तो ऐसे लिख सकते हैं, टेन का पावर माइनस सिक्स मतलब माइक्रो, माइक्रो आप लोग जानते ही हैं जो भी है। तो इस तरह से ये इसके कॉजेज हैं, ठीक है। बहुत सारे अन्य कॉजेज भी हैं, फ्लाई ऐश के बारे में हम लोग बात किए थे, इंडियन हाउस होल्ड से बहुत सारा निकलता है। अब हम लोग थोड़ा सा इफेक्ट पे आते हैं, ठीक है। प्रभाव क्या क्या है इसका, आप लोगों ने चार या पांच लाइन में प्रभाव लिखना सोचा है तो मुख्य मुख्य सुन लीजिए। अम्ल वर्षा का नाम सुना है आप लोगों ने, एसिड रेन, उसको लिखेंगे, ठीक है। मानव के ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है वो लिखेंगे, वनस्पति के ऊपर क्या प्रभाव हो रहा है वो लिखेंगे, टेम्परेचर जो तापमान है, इन गैसों का तापमान के ऊपर क्या प्रभाव है, जिसको आप छोटे में ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, तो एक प्रभाव इसका ग्लोबल वार्मिंग भी होगा। मतलब मूल रूप से चार पांच चीज़ें, एक तो एसिड रेन लिखना है, अम्ल वर्षा, एक ग्लोबल वार्मिंग लिखना है। ग्लोबल वार्मिंग का हिंदी क्या लिखते हैं आप लोग?
वैश्विक
वैश्विक उष्णता,
तापमान दिख रहा था वैश्विक तापमान।
तापमान टेम्परेचर होता है, ठीक है, हाँ ठीक है।
टेम्परेचर हो गया, उष्णता।
तो दो ये हो गया, और
एक तो ये भी लिख सकते हैं कि मॉन्यूमेंट्स पे भी असर पड़ पड़ रहा है, जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन के।
वो एसिड रेन का ही कंक्लूजन है,
हाँ, वो अल्टीमेटली इफेक्ट बता रहे हैं तो कब।
वही तो एसिड रेन, एसिड रेन में तो यही लिखेंगे कि सल्फर डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा निकल रहा है, जब बारिश होती है तो बारिश में सल्फर की मात्रा रहती है, और जब ताजमहल जैसे मॉन्यूमेंट्स के ऊपर वो बारिश पड़ता है तो वो क्या है, मार्बल को पीला कर देता है। इसीलिए अभी देख रहे हैं कि जो ताजमहल वो पीला होता चला जा रहा है, कुछ दिन बाद पीला ताजमहल बोलेंगे उसको, नहीं सरकार मेजर्स लेती है, क्लीनिंग का काम होता है, और उसके आसपास के जो इलाके हैं, 10 किलोमीटर का जो रेडियस है, वहाँ कल कारखानों को लगने पर पाबंदी लगाई गई है, जिससे उस एरिया में सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का इमिशन कम से कम हो और एसिड रेन को कंट्रोल किया जा सके। बात समझ में आया? तो इस तरह से हम लोग जब एसिड रेन पे बात करेंगे सब चीज़ों को लिख देंगे, ठीक है। तो मुख्य रूप से एसिड रेन तो चलिए बता ही दिया मैंने। एसिड रेन क्या होता है इसको थोड़ा सा सीख लें, फिर आगे बढ़ेंगे। आप लोगों को नींद आ रही है, साइंस वाला टॉपिक है थोड़ा सा तो बोरियत।
बहुत ज़्यादा डाटा बेस्ड नहीं हो गया ये।
ये डाटा है,
आप इतना ज़्यादा इसलिए बता रहे ताकि एग्जाम हॉल में जो भी थोड़ा बहुत याद है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाए।
आप लोगों को पास करना है, नहीं आप लोगों को पास करना है क्या एग्जाम पास करना है तो याद तो करना होगा, और नहीं याद करना है तो फिर एक साल और है, तो लास्ट अटेम्प्ट रहेगा, उसके बाद आप लोग एकदम जोशो खरोश के साथ लग जाइएगा फिर याद करने में, नहीं तो अभी याद कर लीजिए, ठीक है। तो पहले हम लोग कहाँ थे, किसकी बात करें, चलिए एसिड रेन से शुरू करते हैं। ये क्या चल रहा है, कॉजेज ही है ना ये सब, इफेक्ट है, कॉज नहीं है, कॉज हो गया, जितना बताना था बता लिया, और आप लोगों को जोड़ना है जोड़ सकते हैं, ठीक है। एसिड रेन क्या होता है, जैसे आप लोगों को पता है, अभी हम लोगों ने देखा कि सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, इस तरह के गैसेस जो हैं वो क्या है, निकल रहा है। कहाँ से निकल रहा है? सल्फर डाइऑक्साइड कहाँ से निकल रहा है?
इंडस्ट्री से ज़्यादा
नाइट्रोजन डाइऑक्साइड कहाँ से निकल रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से निकल रहा है? हम लोगों ने देखा। अब जो निकल रहा है गैस वो कहाँ जाएगा, और वो छोटे-छोटे कणों में जाकर क्या होगा, इकट्ठा हो जाएगा। अब जब तापमान वहाँ का कम होगा, बारिश होगी, तो सेम वो बारिश के पानी के साथ मिलकर कहाँ आएगा, ताजमहल पे बारिश कर देगा, है ना। अब कैसे होगा, जैसे ही सल्फर डाइऑक्साइड अगर मिलेगा तो वो सल्फ्यूरिक एसिड बनाएगा, H two S O four बना के वो नीचे आएगा। अब आप बोलेंगे कि गया था एस ओ टू, नीचे गिरा H two S O four कैसे? हाँ, मन में था ना ये, ये पानी के साथ प्रक्रिया करेगा, ठीक है, और दो टू फोर नहीं हो जाएगा, केमिकल इक्वेशन मत लिखिएगा नहीं तो वहाँ ब्लंडर हो जाएगा, ठीक है। तो ये बैलेंस था तो काम चल रहा था, बहुत सारा इक्वेशन बैलेंस नहीं मिलेगा, फिर वहाँ पे एग्जामिनर समझ जाएगा आपको कितना ज्ञान है। एच एन ओ थ्री निकलता है, एच एन ओ थ्री कहाँ आएगा, नाइट्रिक एसिड बोलते हैं इसको, जहाँ नाइट्रोजन डाइऑक्साइड रिलीज होगा। ये भी पानी के साथ प्रक्रिया करेगा और वहाँ बनाइए तो बैलेंस हो गया? नहीं हुआ है, दो हाइड्रोजन है, मालूम है हमको ये नहीं होगा बैलेंस। तो इसको बैलेंस अगर लिखना है तो बैलेंस करके क्वेश्चन लिखिए। कैसे लिखेंगे? देखिए two H N O three हो गया ना, यहाँ से हाइड्रोजन बैलेंस हो गया, दो टू हाइड्रोजन, देखिए H two O two N O two बराबर two H N O three, balance है। तो ये काम मत करिएगा वहाँ जाके, प्रयास भी नहीं करना है, बस लिख देना है, ठीक है। तो इस तरह से अगर हम जानते क्या नहीं, नहीं लिखना पड़ेगा, बोले नहीं लिखने, बस हम दिखा रहे हैं कैसे बन रहा है उन लोगों के आत्मसंतुष्टि के लिए।
सर ये लिखना पड़ेगा।
तो इस तरह से क्या है, थोड़ा शांति सुन लीजिए आप लोग। तो मूल रूप से इससे मतलब है, ये दोनों ही क्या है, नेचर में एसिड है। क्या है नेचर में? एसिड। इसका नाम क्या है? Sulphuric acid. इसका नाम क्या है? Nitric acid. किससे बना? ये दोनों गैसें जब आसमान में गए तब ना, तो आप लोगों को समझ में आ गया एसिड रेन क्या होता है। हम्म, सल्फर का जो कलर है वो कैसा होता है?
येलोइश।
येलोइश होता है। इस वजह से सल्फर का जब बारिश होगा, सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड जब देखेंगे तो वो एकदम मटमैला पीला रंग का होता है और पतला रहता है।
हम श्योर नहीं है कि सल्फर ही होता है, वैसे ही
और एक बहुत अच्छा गैस है H two S, sulph hydrogen sulphide, सुनिए हो ना नाम, उसका ढक्कन अगर खुल जाएगा तो फिर कोई नहीं बैठ पाएगा आसपास। लफिंग गैस नहीं होता है वो, ठीक है, वो मोनोऑक्साइड को बोलते हैं।
वो तो नहीं, hydro nitrous oxide.
हम्म, H S, nitrogen monoxide, देख लो, चेक कर लो।
पापा से पूछ, पापा लाफिंग गैस का क्या नाम है बताइए तो। नाइट्रस
नाइट्रस ऑक्साइड, एनओ, एनओ होता है सिंपल, मोनोऑक्साइड भी बोल सकते हैं आप चाहे तो।
एक आँसू गैस भी होता है।
आँसू गैस आप लोगों को चाहिए तो आँसू गैस आप लोगों ने पढ़ लिया। मीथेन देखा ना, मीथेन जब जाएगा, अच्छा हाँ, इसके, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर ले। आँसू गैस का नाम उन्होंने ले लिया है, मिथाइल आइसोसाइनाइट। इसका एक केस स्टडी है, छोटा सा बता देते हैं, बीच में डाल दीजिएगा। केस स्टडी मतलब एक इवेंट हुआ था, बड़ा अच्छा इवेंट था, भोपाल गैस ट्रेजेडी, नाम सुना है आप लोगों ने, ठीक है। अच्छा मतलब बहुत ही दर्दनाक इवेंट था। ये इवेंट का जो डिटेल है वो 2 से 3 दिसंबर, मतलब 2 दिसंबर और 3 दिसंबर के बीच में रात को हुआ था, उन्नीस सौ चौरासी, नाइनटीन एटी फोर की इवेंट का घटना है। अगर जब भी आप एयर पोल्यूशन की बात लिखते हैं तो भोपाल गैस ट्रेजेडी का केस स्टडी जरूर आना चाहिए, ठीक है। 1984 2 और 3 दिसंबर के बीच में हुआ क्या था, एक फैक्ट्री है जिसका नाम क्या है, यूनियन कार्बाइड कॉरपोरेशन। फैक्ट्री का नाम है यूनियन कार्बाइड कॉरपोरेशन, ठीक है, भोपाल में है। यहाँ कीटनाशक दवाइयाँ बनाई जाती है। कीटनाशक का मतलब क्या है, पेस्टिसाइड्स बनाया जाता है। पेस्टिसाइड्स का मतलब क्या है, जहाँ पर खेतों में कीड़ा लग गया है, हाँ वही पेट, ठीक है, अंग्रेजी से हिंदी, हिंदी से अंग्रेजी करते रहेंगे, ठीक है। तो कीड़ा लग गया है, वहाँ पे वो दवाइयाँ दी जाएँगी। इसका मतलब कहीं ना कहीं उनमें कुछ ऐसे एलिमेंट्स जरूर हैं जिनका अगर अधिक मात्रा में रिसाव हो तो मानव के लिए भी हानिकारक हो सकता है। बात समझ में आ रही है ना? कम मात्रा में यूज़ कर रहे हैं तो इंसेक्टिसाइड है, और अगर अधिक मात्रा में हो तो कौन सा साइड हो जाएगा, सुसाइड हो जाएगा। और वही हुआ, ठीक है, क्या हुआ? इस, इसमें क्या घटना घटी ना कि कोई लीकेज हो गया या फिर किसी एक गैस का स्राव हुआ जिसमें मिथाइल आइसोसाइनाइड बनने लगा। अब मिथाइल आइसोसाइनाइड आप लोगों को लिखना है, जरूर लिखिए इसको, इसका फॉर्मूला मैं बता दे रहा हूँ। ये है मिथाइल आइसोसाइनाइट, हाँ साइनाइट है।
पापा को ऐप इंस्टॉल
क्या क्या बोल रही हो?
वीडियो डिलीट मत करिए।
ये है मिथाइल आइसोसाइनाइट, लिखना चाहते हैं हिंदी में भी लिख ले, अंग्रेजी में भी लिख ले, ठीक है, मिथाइल आइसोसाइनाइट। तो ये भोपाल गैस ट्रेजेडी वाली घटना है, डेट, नाम और गैस का नाम, बस, और ज़्यादा नहीं।
वो जो इंडस्ट्री उसका क्या नाम था सर?
मैंने बोला अभी ना, Union Carbide Corporation, tank number E six one zero, एक खास भाग में गैस का रिसाव हुआ था। केस स्टडी जब लिखा जाता है तो प्रिसाइजली लिखा जाता है, ठीक है, यही केस स्टडी।
वर्ड लिमिट कितना होता है इसका?
हाँ, 500।
वर्ड लिमिट कितना होता है?
जब केस स्टडी लिखते हैं ना तो प्रिसाइजली लिखते हैं ताकि चेक जो एग्जामिनर है उसको पता चले कि हाँ इसने इसको अच्छे से पढ़ा है। तो tank number E six one zero, ठीक है। अरे बहुत सारा गैस का टैंक होता है ना, कौन से टैंक से रिसाव हुआ है ये बात बाद में पता चली कि ई सिक्स वन जीरो से रिसाव हुआ था। हाँ तो ठीक है, बात समझ में आ गई ना। इसमें क्या होता है, ये ऐसा गैस है जब ये फैलेगा ना तो क्या है, आंखों में इरिटेशन होता है, ठीक है, इसीलिए आंसू गैस में भी इसका यूज़ किया जाता है। मिथाइल आइसोसाइनेट का गोला थ्रो किया जाता है, कम मात्रा में होता है, ये नहीं, लेकिन अगर सीधे लग जाए तो वो भी नुकसान कर सकता है। आप लोगों ने देखा होगा कई बार क्या है, संघर्ष के समय लोग एकदम बेहोश हो जाते हैं, तो आंसू गैस से लोग बेहोश कैसे हो जाते हैं, इसी के कारण हो जाते हैं, सफोकेशन होता है और चोक कर सकता है वो गला, मतलब आवाज़ हमारी जो श्वास नली है वो बंद हो सकती है, सिकुड़न हो जाएगा, वो टिश्यू क्या है थोड़ी देर के लिए शिथिल हो जाता है, आप सांस नहीं ले पाएंगे, ठीक है। तो इन सारे कारणों से भोपाल गैस ट्रेजेडी में बहुत सारे बच्चे, वृद्ध, युवाओं की जानें गई हैं और ये एक बहुत ही दुखद घटना है, ठीक है। इस तरह की घटना नहीं होनी चाहिए, लेकिन क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को याद रखना है। हाँ, कुछ बीमारियों के नाम मैं बता रहा हूँ, अगर आप याद रख सकते हैं तो ज़रूर लिखें, जिनका जो है आप लोगों ने सुना होगा कि पुआल जलाया जाता है, पुआल मतलब बिचाली, और, और दूसरी भाषा में क्या कहते हैं उसको, पराली भी कहते हैं पंजाब में, पराली, पुआल, बिचाली, जो भी है, एक ही चीज़ के लिए अलग अलग शब्द है। तो हर तरह की पराली से अलग अलग तरह की बीमारी होती है। अब गन्ना का पराली जलाएंगे और धान की पराली जलाएंगे तो एक ही बीमारी होगी, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो तीन चार तरह से आप लोगों को पता है, हरियाणा पंजाब में गन्ना की भी खेती होती है और गेहूं भी उगता है, है ना। तो चार या पांच है जिसका मैं बता दे रहा हूँ, अगर आप लिखना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। अगर कपास के डस्ट से होता है, हाँ
से कौन गैस निकलता है कौन सा?
प्लास्टिक जलाने से मोनोऑक्साइड भी रिलीज होता है, कार्ब उसमें मिक्सचर है सब, क्योंकि कार्बन चेन कैसा है डिपेंड करेगा कैसा प्लास्टिक आप जला रही हैं, ठीक है,
कुछ कुछ जलता तो बहुत जलन देता है गला ना मतलब आग भी है।
वो ठीक है। देखिए कपास के डस्ट से अगर पोल्यूशन हो रहा है, कपास समझते हैं ना, कॉटन, तो उसके लिए जो बीमारी होती है उसका नाम है बिसिनोसिस, ठीक है। कपास अगर है तो उससे क्या होगा, बिसिनोसिस।
पुआ वाला का बीमारी नहीं बता।
आप कहाँ हैं?
बता रहे हैं, ये बताएँगे फिर बताएँगे।
आप नहीं समझ पाई मैं क्या बोल रहा था। क्या बोले हम, ध्यान से सुनिए। हर अलग तरह के पुआल को, धान का पुआल होता है ना बिचाली, और गन्ना का अलग होता है, दोनों को जलाएँगे तो अलग अलग होगा ना। तो अगर कपास का पुआल आप जलाते हैं, रेसिडुअल जलाते हैं, तो जो बीमारी होगी उसका नाम क्या है, बिसिनोसिस, ठीक है। इतना बोरिंग हो रहा है ना क्लास, सब लोग सो जा रहे हैं। गन्ने।